Hi everyone, welcome to Speech Bubbles and today we are going to learn about error correction and five Hindi sentences through English. Hello दोस्तों, स्पीच बबल में आप सभी का स्वागत है और आज हम अशुद्धि-संशोधन के बारे में पढ़ेंगे और हिंदी वाक्यों की सहायता से पांच इंग्लिश के सेंटेंसेस सीखेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। तो चलिए शुरू करते हैं। सो our first sentence is, मेरा प्राण संकट में है। ये हिंदी का वाक्य है जो कि अशुद्ध है और इसे हमें शुद्ध में बदलना है। तो यहाँ पर हम ये देखेंगे कि गलती कहाँ पर है। मेरा प्राण संकट में है मीन्स इसका मीनिंग इंग्लिश में क्या होगा? My life is in danger. गलती यहाँ पर कहाँ पे है? मेरा, मेरा प्राण संकट में है, तो मेरा की जगह पे क्या हो जाएगा? मेरे, मेरे प्राण संकट में हैं, meaning my life is in danger. मेरे माई प्राण लाइफ संकट डेंजर में इन है इज, मेरे प्राण संकट में हैं, my life is in danger. Let's see the next sentence. दूसरा सेंटेंस है, मैंने अनेकों कहानियां पढ़ी हैं। ये अशुद्ध वाक्य है और इसे हमें शुद्ध करना है, फाइंड आउट करना है कि गलती कहाँ पर है, मिस्टेक कहाँ पर है। तो मैंने अनेकों कहानियाँ पढ़ी हैं, अनेकों ये गलत है क्योंकि अनेक का मतलब ऑलरेडी बहुत सारा होता है और अनेक खुद ही में ही एक प्लूरल है, एक का अपोजिट अनेक होता है। तो यहाँ क्या हो जाएगा? मैंने अनेक कहानियाँ पढ़ी हैं। इंग्लिश में क्या होगा? I have read many stories. मैंने आई अनेक मेनी कहानियाँ स्टोरीज हैव रेड पढ़ी हैं। मैंने अनेक कहानियाँ पढ़ी हैं। I have read many stories. I have read many stories. मैंने अनेक कहानियाँ पढ़ी हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट is बहुत से भारत के वैज्ञानिक विदेश गए हैं। तो ये अशुद्ध वाक्य है, इस सेंटेंस में एरर है और हमें फाइंड आउट करना है कि इसका शुद्ध क्या होगा, मिस्टेक कहाँ पर है। तो यहाँ पे मिस्टेक कहाँ पे है? बहुत से में। कैसे? बिकॉज आप देखोगे बहुत से भारत के वैज्ञानिक, तो यहाँ पे जो ये बहुत से है भारत को क्वालिफाई कर रहा है, मीन्स बहुत से भारत, भारत एक ही है, बहुत से नहीं है। तो क्या होगा कि भारत के बहुत से वैज्ञानिक विदेश गए हैं, एक भारत के बहुत से वैज्ञानिक विदेश गए हैं। ओके, तो यहाँ पे इसका शुद्ध, शुद्ध वाक्य क्या हो जाएगा? भारत के बहुत से वैज्ञानिक विज्ञानी विदेश गए हैं। इंग्लिश में many Indian scientists have gone abroad.
भारत के मीन्स इंडियन साइंटिस्ट, भारत के बहुत से विज्ञानी मतलब मेनी इंडियन साइंटिस्ट, बहुत से मतलब मेनी, भारत के मीन्स भारत के विज्ञानी मीन्स इंडियन साइंटिस्ट विदेश गए हैं, विदेश अब्रॉड गए हैं, हैव गॉन। भारत के बहुत से विज्ञानी विदेश गए हैं, many Indian scientist have gone abroad. Next, next हमारा ये अशुद्ध वाक्य है, यह बात तमाम देश भर में फैल गई। तमाम मीन्स वैसे होता है बहुत सारा, ओके। इसको हमें फाइंड आउट करना है कि मिस्टेक कहाँ पे है, तो क्या होगा, यह बात तमाम देश भर में, तमाम मतलब बहुत सारे देश भर में, ये गलत है, मीन्स यह बात देश भर में फैल गई, तो मीनिंग क्या हो जाएगा, शुद्ध वाक्य क्या हो जाएगा, यह बात तमाम देश भर, तमाम रॉन्ग है, यहाँ पे ये मिस्टेक है, यह बात देश भर में फैल गई। इंग्लिश में this word spread across the country, यह दिस बात वर्ड देश भर अक्रॉस द कंट्री, देश मतलब कंट्री, स्प्रेड मीन्स फैल गई, यह बात देश भर में फैल गई। This word spread across the country, this word spread across the country, यह बात देश भर में फैल गई। नेक्स्ट, नेक्स्ट अशुद्ध वाक्य है, हिंदी की ऐसी खिचड़ी बन जाएगी जो किसी को समझ में नहीं आएगी। फाइंड आउट करना है मिस्टेक कहाँ पे है, तो हिंदी की ऐसी खिचड़ी बन जाएगी, हिंदी की यहाँ पे ये गलत है, हिंदी ऐसी खिचड़ी बन जाएगी means Hindi would itself become a khichdi. Khichdi मतलब, मतलब mixture, M I X T U R E, okay. तो शुद्ध कहाँ पे होगा, की रॉन्ग है, यहाँ पे हो जाएगा हिंदी ऐसी खिचड़ी बन जाएगी जो किसी को समझ में नहीं आएगी, मीन्स हिंदी ऐसी खिचड़ी बन जाएगी। इंग्लिश में देखेंगे Hindi will become such a khichdi, khichdi मतलब मिक्सचर, हिंदी से हिंदी वर्ड है ये जो इंग्लिश, इंग्लिश में, इंग्लिश लैंग्वेज में भी यूज़ होता है। तो Hindi will become such a khichdi which no one will understand. Hindi ऐसी खिचड़ी बन जाएगी, हिंदी इज हिंदी, ऐसी मीन्स सच, ऐसी खिचड़ी मीन्स सच अ खिचड़ी बन जाएगी, विल बिकम जो, विच किसी को मीन्स नो वन समझ में नहीं आएगी, मीन्स किसी को समझ में नहीं आएगी, no one, no one will understand, समझ आना इज अंडरस्टैंड। सो हिंदी ऐसी खिचड़ी बन जाएगी जो किसी को समझ में नहीं आएगी। Hindi will become such a khichdi which no one will understand. Next.